अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम हमारी हिंदी व्याकरण और लेखन बुक में से व्याकरण का एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है सर्वनाम। सर्वनाम आप सभी को पता होगा, इससे पहले की क्लास में भी हम लोगों ने सर्वनाम पढ़ चुके हैं। सर्वनाम पढ़ने से पहले हम पहले संज्ञा के बारे में थोड़ी सा जान लें कि संज्ञा किसे कहते हैं। तो आप सभी को पता होगा कि संज्ञा किसे कहते हैं। किसी भी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या जगह के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो संज्ञा के नाम, संज्ञा के स्थान पर या संज्ञा की जगह पर हम जिस शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा की जगह पर हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोगों को उदाहरण दिया गया है। पहला वाक्य, कुत्ता बहुत भूखा था, कुत्ता इधर उधर भटका, कुत्ते को कहीं से खाना नहीं मिला, एक व्यक्ति को कुत्ते पर दया आई। तो आप लोगों ने देखा कि इस बार बार इस जो ये पूरा एक जो दो लाइन का आप लोगों को वाक्य दिया गया है, इसमें बहुत बार कुत्ता शब्द का प्रयोग किया गया है। तो इस तरीके से हम ये शब्द क्या होगा, संज्ञा। तो इस संज्ञा शब्द को पहले हम कुत्ता रख सकते हैं, लेकिन जब दूसरा वाक्य शुरू हो रहा है तो इसकी इस संज्ञा शब्द की जगह पर हम सर्वनाम का प्रयोग करेंगे। देखिए यहाँ पर नीचे दूसरा उदाहरण दिया गया है, कुत्ता बहुत भूखा था, वह इधर उधर भटका, उसे कहीं से खाना नहीं मिला, एक व्यक्ति को उस पर दया आई। तो इस वाक्य इस वाक्य में हमने बहुत से सर्वनामों, बहुत से सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया है संज्ञा की जगह पर, जैसे वह, उसे, उस। ठीक है, इससे ऊपर हम लोगों ने एक ही संज्ञा का प्रयोग किया है, यानी कुत्ता शब्द का ही प्रयोग किया है। लेकिन जब हम सर्वनाम का प्रयोग करेंगे तो बहुत अलग-अलग सर्वनाम शब्दों का हम लोगों ने यहाँ पर प्रयोग किया है। वह, उसे, उस। तो इसे क्या कहते हैं, सर्वनाम। किसी भी व्यक्ति, वस्तु या प्राणी के नाम की जगह पर हम जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, आप, तू, वह, मुझे, मैं, वह, वह, इन सब शब्दों के क्या कहेंगे हम? सर्वनाम कहेंगे। जैसे यहाँ पर भी आप लोगों को उदाहरण दिए गए हैं। तुम जा रहे हो, यानी नाम की जगह पर हम लोगों ने तुम का प्रयोग किया है। आप जा रहे हो, आप नाम की जगह पर हम लोगों ने आपका प्रयोग किया है। तो इस तरीके से हम लोगों ने जिस संज्ञा शब्दों की जगह पर सर्वनाम का प्रयोग किया है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है कि अगर एक व्यक्ति हो तो कौन सा सर्वनाम प्रयोग होगा और एक से ज़्यादा हो तो किन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग होगा। जैसे एक व्यक्ति है तो मैं, बहुत सारे हैं तो हम, तू, तुम, वह, वे, यह, ये, मुझे, हमें, उसे, उन्हें। तो यहाँ पर एक वचन और बहुवचन, यानी एक वचन आप लोगों को पता है कि एक ही व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है और बहुवचन यानी एक से ज़्यादा। तो उसी तरीके से सर्वनाम में भी एक व्यक्ति के लिए अलग सर्वनाम होता है और जब हम एक से ज़्यादा व्यक्तियों के लिए जब सर्वनाम शब्द का प्रयोग करते हैं तो वो बदल कर बदल जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को कुछ एक्टिविटीज़ दी गई है, जिसे आप लोगों को यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं। आप लोगों को इन शब्दों में से सर्वनाम शब्दों को अलग करके यहाँ पर लिखना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर आप लोगों को कुछ वाक्य दिए गए हैं। आप लोगों को इन वाक्य को पढ़ना है और इनमें से सर्वनाम शब्दों के नीचे आप लोगों को अंडरलाइन करनी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप लोगों को वाक्य पूरे करने हैं और आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं, एक, दो, तीन। इन तीनों में से आपको सही उत्तर चुनकर वाक्य पूरे करना है। सही सर्वनाम शब्द को चुनकर आप लोगों को यहाँ पर वाक्य पूरे करने हैं। उसके बाद भी आप लोगों को इसी तरीके से यहाँ पर सर्वनाम शब्द दिए गए हैं। आप लोगों को सिर्फ सही सर्वनाम शब्द चुनकर वाक्यों को पूरा करना है, ठीक है। So student, do your homework on time. इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।